अब बेटा देखते हैं अपना सेवनटीन्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन को यहाँ पे रीड करो, ये क्या कह रहा है, कह रहा है if the fourth, tenth and sixteenth term of a GP are X Y Z respectively, prove that X Y Z are in GP. अरे सर क्वेश्चन में क्या पूछा, हमें तो कुछ भी समझ में नहीं आया। तो बेटा इस क्वेश्चन को करने से पहले हम एक छोटा सा कंसेप्ट समझेंगे, फिर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएगा। हाँ जी सर, पहले आप कंसेप्ट समझाओ, ठीक है। तो सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, हम बात करेंगे यहाँ पे कंसेप्ट पॉइंट की। बेटा रट्टा तो कुछ भी नहीं लगाना। तो यहाँ पे मैं बेटा एक जीपी लिख रहा हूँ, जैसे टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव, टू की पावर सिक्स, टू की पावर सेवन, टू की पावर एट, टू की पावर नाइन एंड टू की पावर टेन। तो बेटा ये क्या है, ये मेरे पास जीपी आ गई। कोई भी दो कंसेक्यूटिव टर्म्स उठा लो, उनकी रेशो क्या होगी बेटा, सेम होगी, तो हमारे पास एक जीपी है। तो सर आप क्या सिखाना चाहते हो? तो बेटा मैं एक ये चीज़ बता, बताना चाहता हूँ आपको कि मान लो आपने ये अपनी एक फर्स्ट टर्म आपको यहाँ पे दी गई और यहाँ पे उसके बाद थ्री टर्म्स का गैप है, फिर आपको यहाँ पे एक फिफ्थ टर्म दी गई, फिर यहाँ पे तीन टर्म्स का गैप है, फिर आपको नाइन्थ टर्म दी गई। तो सर इससे हमें क्या मिलेगा? अगर आपको इस तरीके से टर्म्स दी जाएं जिनके बीच में जो ये आपकी टर्म्स हैं, जैसे आपके पास यहाँ पे मान लेता हूँ x, ये x है, ये y है और ये z है, ठीक है। X और y के बीच में बेटा कितनी टर्म्स हैं सर, थ्री टर्म्स का गैप है। Y और z terms के बीच में कितनी टर्म्स का गैप है सर, थ्री टर्म्स का गैप है। तो बेटा इस प्रकार से अगर आपको x y z three terms दी जाए जिनके बीच में जो टर्म्स हैं उनका गैप अगर सेम हो तो बेटा इसमें एक मैजिक होता है। सर क्या बात करो, इसमें क्या मैजिक होगा? बड़े ध्यान से एक चीज देखो, जो आपकी यहाँ पे ये फिफ्थ टर्म आ रही है, ठीक है, जिसको मैं y बोल रहा हूँ, अगर आप इसका स्क्वायर कर डालो, अगर आप इसका स्क्वायर करो, ठीक है, और यहाँ पे x और y इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, जैसे टू की पावर वन और यहाँ पे टू की पावर नाइन, ये हमेशा क्या होगा बेटा, हमेशा बराबर आएंगे। क्या है आपके पास, टू की पावर टेन आया, हाँ जी सर, और यहाँ पे भी क्या है, टू की पावर टेन आया। बात समझ में आई? हाँ जी सर, बात समझ में आई। अब एक छोटा सा एक काम करते हैं, इसी में हम चेंज करते हैं कुछ और। अब हम एक काम करते हैं, मैंने कहा जी यहाँ पे एक काम करो, अब क्वेश्चन में मान लो आपको एक्स वाई जेड क्या दिया गया, अब ये नहीं दिया गया, ठीक है ना, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, यहाँ से मैं इसको हटा देता हूँ समझने के लिए दोबारा से। अब हम एक काम करते हैं, लिख देते हैं यहाँ पे टू की पावर वन, टू की पावर फाइव एंड यहाँ पे टू की पावर नाइन। अब बताओ बेटा मैं कौन कौन सी टर्म लूँ, आप बताओ, जो आप कहोगे बेटा वही लूँगा। सर आप एक काम करो, यहाँ पे पहले आप ये ले लो, ठीक है। अब यहाँ पे मैं करता हूँ दो टर्म्स का गैप रख देता हूँ, फिर मैंने ये ले लिया, फिर मैंने दो टर्म्स का गैप रख दिया, फिर मैंने बेटा यहाँ पे ये ले लिया, ठीक। तो अब मेरे पास क्या आ गया, ये एक्स वाई जेड आ गया, हाँ जी। एक्स और वाई के बीच में दो टर्म्स का गैप है, वाई और जेड के बीच में दो टर्म्स का गैप है। अगर ऐसा केस हमारे पास आ जाए तो क्या होगा सर, इस केस में क्या होगा, जो y का अगर आप स्क्वायर करोगे ये हमेशा इक्वल आएगा x मल्टीप्लाई z के। बस ये आपका जो गैप है, ये टर्म्स का जो गैप है, ठीक है ना, ये जो गैप है, ये गैप क्या होना चाहिए, ये जो गैप है वो हमेशा सेम होना चाहिए, वो हमेशा सेम होना चाहिए, ठीक है। तो ये गैप आपका सेम होना चाहिए, तब हमेशा आपकी ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई करेगी। अब यहाँ पे बेटा चेक कर लो, तो टू की पावर आपके पास क्या है, सेवन है, इसका मैं अगर कर देता हूँ स्क्वायर, और यहाँ पे टू की पावर फोर मल्टीप्लाई टू की पावर टेन, बेटा आपके पास क्या गया, अरे सर क्या बात कर दी आपने, ये तो हम बराबर आ गया बिल्कुल। तो बस बेटा ये छोटा सा एक कंसेप्ट है जो आपको इस क्वेश्चन में अप्लाई करना है। अच्छा, अब हम क्या कर रहे हैं बेटा, इस क्वेश्चन में ये वाला कंसेप्ट यहाँ पे अब अप्लाई करेंगे। ये कंसेप्ट पॉइंट है आपका, ये इसको बेटा एक नोट कर लेना आप कि भाई हाँ ऐसा होता है। अब इस क्वेश्चन में देखो फोर्थ टर्म दी गई है, अब सॉल्यूशन देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ बताओ फोर्थ टर्म दी गई, हाँ जी सर यहाँ पे क्या है, फोर्थ टर्म दी गई है, और उसके बाद यहाँ पे आपको टेंथ टर्म दी गई है, टेंथ, उसके बाद आपको सिक्सटींथ टर्म दी गई है, हाँ जी। एक बार चेक करो बीच में टर्म्स का जो गैप है वो सेम आ रहा है। यहाँ पे देखो क्या आ रहा है, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो टर्म्स का गैप कितना आ रहा है सर, यहाँ पे कितना आ रहा है, यहाँ पे सिक्स आ रहा है गैप, और यहाँ पे भी अगर आप देखो टर्म्स का गैप कितना आ रहा है, यहाँ पे सर सिक्स आ रहा है, तो मतलब यहाँ पे सेम आ रहा है। तो क्या हमारा ये वाला कंसेप्ट लग जाएगा, गैप सेम आ रहा है, हाँ जी सर सेम हमारा कंसेप्ट हमारा यहाँ पे लग जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्या कह सकता हूँ, अब आप मुझे बताओ, यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, जो थर्ड फोर्थ टर्म है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ए फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, ए आर की पावर थ्री लिख सकते हैं, हाँ जी सर बिल्कुल लिख सकते हैं। ए टेन को क्या लिख सकता हूँ, ए टेन को मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ए आर की पावर नाइन, हाँ जी सर बिल्कुल ये हम लिख सकते हैं। और यहाँ पे ए मेरे पास क्या आ गया, आ, लास्ट में सिक्सटीन आ गया है ना, ए आर की पावर यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ फिफ्टीन, हाँ जी। तो बेटा ये आपको क्या गिवन क्या है, ये आपको गिवन है कि ये आपका एक्स के बराबर है, ये आपका वाई के बराबर है, ये आपका जेड के बराबर है। यहाँ तक कोई परेशानी नहीं सर, यहाँ तक कोई भी परेशानी नहीं। अब आपको क्या करना है, अब आप देखो यहाँ पे क्या गया, थ्री नाइन और फिफ्टीन आ गया, ठीक। अब यहाँ पे सिक्स इसका गैप आ रहा है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आप एक काम करो, डिवाइडिंग, मैं यहाँ पे ना नाम दे देता हूँ कि भाई ये मेरे पास इक्वेशन वन आ गई, ये इक्वेशन टू आ गई, ये इक्वेशन थ्री आ गई। डिवाइडिंग Equation second by equation one. अच्छा सर इससे क्या मिलेगा, इसको डिवाइड करो, ए आर की power nine divided by A R की पावर थ्री इक्वल टू में वाई डिवाइडेड बाय एक्स आ गया। हाँ जी सर बिल्कुल आ गया। तो बेटा यहाँ से इससे एट चला गया, हाँ जी चला गया। आर मेरे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे आर मैं सिक्स लिख सकता हूँ, नौ में से तीन के छः बचे और यहाँ पे वाई बाय एक्स मेरे पास आ गया। हाँ जी सर ये हमारे पास आ गया। और यहाँ पे अगेन आप एक काम करो, dividing dividing by dividing equation three equation three by equation two. तो यहाँ पे देखो आपके पास क्या आएगा, A R fifteen divided by A R nine, यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, जेड डिवाइडेड बाय वाई, ये आ गया। हाँ जी तो बेटा यहाँ से ये कट जाएगा, आर पंद्रह में से नौ गए, छः बचे, आर की पावर सिक्स यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे फोर्थ इक्वेशन आपके पास ये आ जाएगी, फिफ्थ ही आ जाएगी। अब मैं लिख सकता हूँ नाउ इक्वेटिंग, नाउ यहाँ पे फाइनली हम लिख देते हैं now, now equating equation fourth and fifth. बेटा इसको इक्वेट करोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास, y is equal to x आ गया और यहाँ पे आपके पास z divided by y आ गया। हाँ जी सर ये हमारे पास आ गया। अब y इधर आ जाएगा आपके पास, हाँ जी सर y इधर आ जाएगा। तो फाइनली आपके पास क्या आएगा, y square equal to x multiply z, y square equal to x multiply z. इसका मतलब क्या हुआ, ये आपने प्रूव कर दिया। जब y square equal to x multiply z अगर आपने प्रूव कर दिया तो इसका मतलब क्या हुआ, x y z क्या है, एक जीपी में दिए गए हैं। जो हमने कंसेप्ट यहाँ पे समझा था बेटा वही यहाँ पे हमने प्रूव कर दिया। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो हैंस प्रूव्ड। क्लियर हुआ? हाँ जी सर बहुत अच्छे से क्लियर हुआ। तो बेटा हमें कंसेप्ट भी साथ साथ क्लियर करते हुए चलना है। नोट करो बेटा इसे, फिर चलते हैं आगे। अब देखते हैं बेटा अपना एटीन्थ क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले तो बेटा एटीन्थ क्वेश्चन पे आप यहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्क करो। एग्जाम से पहले आपको एक बार जरूर बेटा ये क्वेश्चन रिवाइज करके जाना है। रीड करो, find the sum to n terms of the sequence. आपको क्या करना है यहाँ पे एन टर्म्स तक इसका आपको सम करके दिखाना है। सबसे पहले आपको चेक करना है क्या ये जीपी है। सर बिल्कुल चेक करेंगे। जीपी के लिए क्या होता है, दो कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स का रेशियो इक्वल होना चाहिए, A two divided by A one. Check कर लो बेटा क्या आएगा, सर करेंगे तो यहाँ पे इलेवन आएगा। A three A three divided by A two, क्या करोगे बेटा यहाँ पे वन और वन वन, तो आपके पास क्या आ गया triple one divided by one. अरे सर ये तो इक्वल नहीं आ रहा, इट मीन्स ये हमारे पास जीपी नहीं है। तो सबसे पहले बेटा आपको इस क्वेश्चन में इसको जीपी में कन्वर्ट करना है। हाँ जी सर बिल्कुल, सबसे पहले हम इसको जीपी में कन्वर्ट करेंगे। सॉल्यूशन बेटा स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपको गिवन क्या है, अगर मैं लिखूं तो आपको यहाँ पे eight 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 and इस तरीके से बेटा आपको ये दिया गया है। और अगर मैं एस एन की बात करूं तो एस एन में क्या होगा सर, ये सभी टर्म्स ऐड हो जाएंगी, सभी टर्म्स क्या हो जाएंगे बेटा यहाँ पे ऐड हो जाएंगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम चलते चलेंगे। आपको करना क्या है इसमें, सबसे पहले सबसे पहले आप इसमें एट कॉमन ले लो, ठीक है सर, एट हम यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं। तो आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, आपके पास बेटा कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आ जाएगा। आपने एट यहाँ पे कॉमन ले लिया। अब आप एक काम करो, ऊपर नीचे बोथ साइड नाइन से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपके पास क्या आएगा, एट डिवाइडेड बाय नाइन, नाइन से डिवाइड कर दिया और नाइन से ही हमने मल्टीप्लाई कर दिया, nine plus nine nine triple nine. अच्छा जी सर, सर अब हमें समझ में आ रहा है कि आप क्या करने वाले हो। अब आप एक काम करो, इन सब में वन ऐड कर दो और वन लेस कर दो, तो आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, आपके पास आ जाएगा नाइन प्लस वन कर दिया यहाँ पे, नाइन्टी नाइन प्लस वन कर दिया, ट्रिपल नाइन प्लस वन कर दिया, और यहाँ पे अगेन आपके पास आ जाएगा प्लस वन, ठीक है। हाँ जी सर, हमने इस प्रकार से यहाँ पे इसको लिख डाला। तो यहाँ आपने इस तरीके से करना है। फिर आपको एक काम और क्या करना है, अब आपको यहाँ पे माइनस कर देना है, यहाँ पे वन, क्या करना है, वन आपको यहाँ पे माइनस कर देने हैं, one plus one plus one plus one, ठीक है, प्लस वन करते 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 यहाँ पे एंड टर्म्स तक चला जाएगा ये। तो यहाँ पे हमने क्या किया, वन यहाँ पे सब जगह ऐड कर दिया और माइनस कर दिया हमने अगेन यहाँ पे वन। क्लियर? हाँ जी सर बिल्कुल अच्छे से क्लियर। अब आप एक काम करो, अब आपके पास क्या आ गया, यहाँ पे अगर आप देखो तो आपके पास क्या आ गया, टेन की पावर वन आ गया, टेन की पावर टू, टेन की पावर बेटा यहाँ पे थ्री आ गया, टेन की पावर फोर आ गया, ठीक है। चलते चलोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, टेन की पावर एन माइनस वन आ जाएगा। हाँ जी सर, टेन की पावर एन माइनस वन हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। अच्छा, और यहाँ पे आपके पास क्या आ जाएगा, वन प्लस वन प्लस वन और सोन आप यहाँ पे एन टर्म्स तक जाओगे तो यहाँ पे बेटा आपके पास क्या आ जाएगा। आपको कंसेप्ट वाली क्लास में भी मैंने सिखाया था कि जैसे अगर इसमें आप टू टर्म्स का अगर रेशियो देखते हो A two A two divided by A one, तो क्या आएगा सर, हमेशा यहाँ पे हमारे पास कॉमन रेशियो वन आएगा। और कंसेप्ट वाली क्लास में मैंने सिखाया था जब आपके पास आर वन आ रहा हो तो एस एन का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, ए एन होता है। ठीक है, कंसेप्ट वाली बेटा क्लास जरूर रिवाइज करना, वहाँ मैंने बताया था जब आर वन होगा तो एस एन क्या होगा, हमेशा इक्वल टू ए एन होगा। क्लियर। और इस वाले अगर इसमें देखो अगर आप, तो यहाँ पे ए क्या है हमारा, ए सर हमारे यहाँ पे वन है और यहाँ पे ए वन हो जाएगा तो एस एन हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन ही, एन ही आ जाएगा, सॉरी बेटा, तो एस एन हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। तो ये आपको कंडीशन बेटा यहाँ पे या, चलो मैं इसको अच्छे से लिख देता हूँ यहाँ पे, इसको याद रखना, ठीक है। ठीक है सर, आप बढ़िया से यहाँ पे इसको नोट करवा दो। अगर इफ अगर हमारा आर हमेशा अगर वन होगा तो उस केस में हमारा एस एन क्या होगा, एस एन हमारा ए एन होगा, ठीक है। और इस केस में हमारा जो ए है वो क्या है, वन है, वन मल्टीप्लाई एन करोगे तो मेरे पास एस एन क्या आ जाएगा, यहाँ पे एन आ जाएगा। क्लियर हुआ यहाँ तक? हाँ जी सर, यहाँ तक बिल्कुल अच्छे से क्लियर हुआ। तो मुझे एक चीज़ बताओ, तो इस वाले सी इस वाले उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, एन लिख सकता हूँ। हाँ जी सर, हम इसको एन लिख सकते हैं। तो आपको ना ये नोट करना है कि ये एन कैसे आया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे स्टार लगा देता हूँ, ये एन ऐसे आया, यहाँ से आया। यहाँ तक कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं सर, यहाँ तक कोई भी परेशानी नहीं। डिवाइडेड बाय नाइन। अब एक बार बेटा यहाँ पे आप एस एन वाला फॉर्मूला लगा दो तो आपके पास क्या आ जाएगा, टेन की पावर एन माइनस वन, नीचे क्या आ जाएगा टेन माइनस वन, और यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, माइनस एन आ गया। अच्छा, इसका एलसीएम ले लो तो नीचे क्या बचेगा, नाइन बचेगा। हाँ जी, नाइन नाइन जा एटी वन हम यहाँ पे लिख सकते हैं। ऊपर मेरे पास बचेगा टेन की पावर एन माइनस वन और यहाँ पे बचेगा मेरे पास नाइन एन। एलसीएम लेंगे तो बेटा नाइन एन बच जाएगा। तो ये आपके पास सॉल्यूशन आएगा। तो क्वेश्चन क्या था बेटा, क्वेश्चन टफ नहीं है, बस एक बार आपको ट्रिक पता होनी चाहिए कि इसको हमें किस तरीके से जीपी में कन्वर्ट करना है। एक ये पॉइंट और ये बेटा एक छोटा सा ये वाला कंसेप्ट पॉइंट जो आपको पता होना चाहिए, मैंने सिखाया भी हुआ है। जल्दी नोट करो बेटा, फिर चलते हैं आगे। अब देखते हैं बेटा अपना नाइनटीन्थ क्वेश्चन। बेटा क्वेश्चन क्या है, वेरी वेरी सिंपल है, रीड करो क्या कह रहा है। Find the sum of the products of the corresponding terms of the sequences.
Two four eight sixteen thirty two, one twenty eight thirty two eight two one by two. अब क्वेश्चन बेटा ये कह रहा है कि आपको यहाँ पे दो सीक्वेंस दिए गए हैं, ठीक है जी, उन दोनों सीक्वेंस की करस्पॉन्डिंग टर्म्स को प्रोडक्ट निकाल के जो एक नया आपके पास यहाँ पे सीक्वेंस आएगा उसका आपको हमें सम बताना है। तो क्वेश्चन क्या है यहाँ पे लिखते हैं एक बार। सबसे पहले मैं जो आपको सीक्वेंस दिए लेट कर लेता हूँ कि भाई हमें यहाँ पे एक सीक्वेंस पी दिया गया है, क्या बेटा है two four eight sixteen thirty two आपको दिया गया है, और एक सीक्वेंस आपको यहाँ पे दिया गया है one twenty eight, one twenty eight, thirty two, eight two one by two. तो बेटा क्वेश्चन में कहीं पे भी जीपी वर्ड यूज़ नहीं हुआ, जियोमेट्रिक सीरीज वर्ड यूज़ नहीं हुआ। <clears throat> एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये जीपी का है कि नहीं है। तो बेटा दोनों सीक्वेंस में आपको करना क्या है, करस्पॉन्डिंग टर्म्स का रेशियो निकाल के देखना है कि भाई सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा। जैसे फोर बाई टू टू आ गया, एट बाई फोर टू आ गया, सिक्सटीन बाई एट टू आ गया, तो मतलब ये मेरा क्या हुआ, जीपी हुआ। वैसे बेटा आप इसको देखो, thirty two divided by one twenty eight क्या आ जाएगा, वन बाई फोर आ जाएगा। हाँ जी सर वन बाई फोर आ जाएगा। एट बाई थर्टी टू करोगे तो वन बाई फोर आ जाएगा। हाँ जी सर वन बाई फोर आ जाएगा। तो यहाँ पे भी क्या है, कंजिक्यूटिव टर्म्स की जो रेशियो आ रही है वो क्या आ रही है, सेम सेम आ रही है, वन बाई फोर आ रही है। तो दोनों ही सीक्वेंस यहाँ पे क्या हुए, जीपी हुए। अब यहाँ पे क्या है, अगर ये जीपी हुए तो मैं बेटा इनको ऐसे लिख सकता हूँ ना, इसके सम की बात अगर करूँ एस पी ऐसे लिख सकते हैं two plus four plus eight plus sixteen plus thirty two. वैसे ही अगर हम लिखें यहाँ पे एस क्यू, हमारे पास क्या आ जाएगा, one twenty eight plus thirty two plus eight plus two plus one by two. अब हमें क्या करना है, कह रहा है इसकी जो करस्पॉन्डिंग टर्म्स हैं उसका प्रोडक्ट निकालो। ठीक है जी, निकाल देते हैं, फिर उसका जो सम आएगा वो आपको बताना है। तो ये प्रोडक्ट करस्पॉन्डिंग टर्म्स के प्रोडक्ट के सम की बात कर रहा है, तो क्या आ जाएगा, टू मल्टीप्लाई वन ट्वेंटी एट, ये आ जाएगा फोर मल्टीप्लाई थर्टी टू आ जाएगा, एट मल्टीप्लाई एट आ जाएगा, सिक्सटीन मल्टीप्लाई टू आ गया, plus thirty two multiply one by two हमारे पास यहाँ पे आ गया। <clears throat> आपके पास क्या आ गया बेटा, इसको मल्टीप्लाई करोगे दो सौ छप्पन आ जाएगा, और यहाँ पे आपके पास वन ट्वेंटी एट आ जाएगा, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर आ जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस आ जाएगा, बत्तीस का हाफ करोगे सोलह आ जाएगा। तो आपके पास क्या हुआ बेटा, यहाँ पे आपके पास एक नई जीपी यहाँ पे आपके पास आ गई। सर आप ऐसे कैसे कह रहे हो कि जीपी हमारे पास आ गई? तो बेटा आप एक काम करो, दो करस्पॉन्डिंग टर्म्स का यहाँ पे रेशो निकाल के देखो, 128 डिवाइडेड बाय 256, तो बेटा ये क्या आएगा आपके पास, वन बाय सर टू आएगा। चौंसठ डिवाइडेड बाय 128 करोगे तो भी आपके पास वन बाय टू आएगा। बत्तीस डिवाइडेड बाय चौंसठ करोगे तब भी वन बाय टू आएगा। तो कॉमन रेशो हमारे पास सेम आ रही है, तो ये भी क्या हमारे पास जीपी है? हाँ जी सर, ये भी जीपी है। तो बेटा अगर हमारे पास ये जीपी है तो क्या यहाँ पे हम एसएन का फॉर्मूला लगा सकते हैं? हाँ जी सर, बिल्कुल यहाँ पे एसएन का फॉर्मूला हम लगा सकते हैं। तो ए क्या होगा इस केस में, मेरे पास ए हो जाएगा 256। आर की अगर हम बात करें तो आर क्या हो जाएगा, 128 डिवाइडेड बाय 256, 1 बाय टू, आर मेरे पास वन बाय टू हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं एस एन का फॉर्मूला लगा दूँ? हाँ जी सर बिल्कुल, आप एस एन का यहाँ पे फॉर्मूला लगाओ। तो एस एन का फॉर्मूला बेटा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए वन माइनस आर की power N divided by one minus R लगा सकते हैं। चाहे आप आर को आगे ले लो, जैसे मर्जी ले लो। तो मैंने आपको बताया था कि कोई भी फार्मूला एस एन का आप यहाँ पे लगा सकते हो। आर की power N minus one divided by R minus one वो भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हो। अब यहाँ बताओ ए क्या है, 256, 256 हमारे पास यहाँ पे आ गया। वन माइनस आर क्या है, हाफ। अब मुझे एक बताओ नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, 1 2 3 4 5। तो मैं यहाँ पे लिख दूँ भाई एस फाइव, और इसकी पावर क्या आ जाएगी, 5 आ जाएगी। नीचे क्या आ जाएगा मेरे पास, आर वन बाय टू आ जाएगा। हाँ जी सर, वन बाय टू यहाँ पे आ जाएगा। एक काम करो, इसको भी ना आप 2 की पावर में लिखो तो कैलकुलेशन ईजी हो जाएगी। अगर आप 2 की पावर 4 लिखते हो और 2 की पावर 4 लिखते हो तो आपके पास 2 की पावर 4 कितना आता है, 16 आता है, और यहाँ पे 16 आता है, और यहाँ पे 2 की पावर 4 इसमें ऐसे 8 लिख सकता हूँ, हाँ जी लिख सकते हैं। और 16 16 मल्टीप्लाई करोगे 256 आता है, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि 2 की पावर 8 करूँगा तो 256 आ जाएगा। हाँ जी सर बिल्कुल लिख सकते हैं इसको। अब एलसीएम ले लो, यहाँ पे आ गया बेटा 2 की पावर 5 माइनस वन, ठीक है जी, डिवाइडेड बाय यहाँ पे 2 की पावर 5 आ गया। अच्छा, और यहाँ नीचे भी एलसीएम ले लो, नीचे 1 आ जाएगा, ये बेटा 2 ऊपर चला जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, हाँ जी सर 2 ऊपर चला जाएगा। तो फाइनली मेरे पास यहाँ पे मैं 2 की पावर 9 लिख सकता हूँ, जैसा 2 की पावर यहाँ पे हम 9 लिख सकते हैं, और नीचे 2 की पावर मेरे पास 5 है। इसको ऊपर को सोल्व करें तो मेरे पास क्या आ जाएगा, 2 की पावर 5 32 होता है, मल्टीप्लाई करोगे आपके पास 31 आ जाएगा। हाँ जी सर 31 आ जाएगा, 31 हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। अब बेटा यहाँ पे पावर क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएंगी, तो फाइनली आपके पास यहाँ पे क्या बचेगा, आपके पास बचेगा 2 की पावर 4 मल्टीप्लाई 31। 2 की पावर 4 क्या होता है सर, 16 होता है, ठीक है, 16 से मल्टीप्लाई करो बेटा, 16 एकम 16, ठीक है, सोलह तीन अड़तालीस, फोर नाइन सिक्स आपके पास यहाँ पे आ जाएगा, 496। तो बेटा क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, वेरी वेरी सिंपल। नोट करो उसको, फिर चलते हैं बेटा अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।